Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 16th of September 2021. तो गाइस आज है तारीख 16 सितंबर 2021 और है थर्सडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करेंगे आज के वीडियो में। आज आर्टिकल थोड़े ज़्यादा हैं और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं। सबसे पहला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, हाल ही में चर्चा में आया है क्योंकि इसराइल ने अपना एक नया रोबोट अनवील किया है कि बॉर्डर के ऊपर वो लोग रोबोट का इस्तेमाल करेंगे और वो रोबोट कितना फ़ायदेमंद है इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव से आर्टिकल देखने को मिलेगा कि अगर हम लोग युद्ध के अंदर रोबोट्स का इस्तेमाल करते हैं तो इसके अंदर हम लोग को क्या एडवांटेजेस क्या डिसएडवांटेजेस देखने को मिलेंगे। ये एक अच्छा क्वेश्चन मेन्स के पर्सपेक्टिव से बन सकता है, तो इसको हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। बाय the way मैं आपको बता दूं, ये जो Daily Current Affairs का वीडियो है ये डेली बेसिस पर मॉर्निंग में पाँच बजे अपलोड हो जाता है और इस वीडियो के अंदर जितने भी आर्टिकल हम डिस्कस करते हैं वो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। हर एक आर्टिकल को हम लोग प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से हिट करने की कोशिश करते हैं। आज के सेकंड आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे जो परमाफ्रॉस्ट है। बाय the way आज आप जानोगे परमाफ्रॉस्ट क्या होता है, बहुत सारी नई इन्फॉर्मेशन आप लोगों को जानने को मिलने वाली है। तो हो क्या रहा है आज के टाइम पर ग्लोबल वार्मिंग का जो इम्पैक्ट है वो परमाफ्रॉस्ट पर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो परमाफ्रॉस्ट का क्या हाल हो रहा है, परमाफ्रॉस्ट एग्जैक्टली क्या होता है, तो आप आज आपको ये जानने को मिलेगा। यह आर्टिकल आपका एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद पीलीभीत टाइगर रिजर्व जो उत्तर प्रदेश के अंदर है ये चर्चा में आया, क्यों आया है चर्चा में आगे डिस्कस करेंगे और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे हम कवर करने वाले हैं। Then उसके बाद एक स्कीम चर्चा में है, वो है transportation and marketing assistance scheme. जो स्कीम होती है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, तो स्कीम वगैरह को यहाँ पे हर एक स्कीम, स्कीम को कवर करते हुए चला करो। तो यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे कि मतलब जो भी ट्रांसपोर्टेशन होता है, जो भी मार्केटिंग होती है, उसके अंदर यहाँ पर ये जो स्कीम है इसके अंदर काफ़ी कुछ फ़ायदा मिलने वाला है एक्सपोर्टर्स को, काफ़ी कुछ यहाँ पर एक तरीके से छूट मिलेगी। वो छूट क्या है आगे हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। Then उसके बाद A L T space challenge 2021 क्या है, यहाँ पर इनोवेशन को लेकर चर्चा करी गई है। जो क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं या सी बी एस ई वाले स्कूल्स के बच्चे हैं, ठीक है, इन्होंने कोलेब्रेशन किया है। ये लोग यहाँ पर अपने बच्चों को जो भी यहाँ पे स्कूल के अंदर होंगे उनको स्पेस एंड टेक्नोलॉजी के सेक्टर के अंदर उतारेंगे, कुछ नया नया सिखाएंगे। आगे हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। Then उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल है, इसको आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो अपने मेंस के एग्जाम में एज अ एग्जाम्पल, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम पर हो क्या रहा है, एक डेटा आया है, एन एस ओ ने ये डेटा दिया है जिसमें पता ये चला बहुत सारी एग्रीकल्चर फैमिलीज़ हैं, ठीक है, किसान भाइयों के बहुत सारे परिवार हैं जो कि आज के टाइम पर डेट के अंदर है, उधारी में है और बहुत ज़्यादा परेशानियां होती हैं। इसको हम लोग थोड़ा सा टॉपिक को एनालाइज करेंगे अच्छे से, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Then उसके बाद अभी हीराखंड एक्सप्रेस ट्रेन यहाँ पर चलाई गई है। अभी यहाँ पर हम लोग जानेंगे ये एक एल एच बी ट्रेन है, तो ये एल एच बी।
का सिस्टम क्या है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकती है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। देन उसके बाद हाल ही में वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे देखने को मिला था। ये डेटा इसलिए मैं आप लोगों को, ये वाला आर्टिकल इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर कुछ डेटा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया के अंदर सुसाइड को लेकर क्या कंडीशन देखने को मिलती है, जो कि आप लोग अगेन अपने मेन्स के एग्जाम में इस्तेमाल कर सकते हो। देन उसके बाद लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ के बारे में। ये कौन सा कमीशन है, ये क्यों है चर्चा में, यहाँ के एक नए मेंबर अपॉइंट हुए हैं इसके अंदर, वो भी हम लोग डिटेल में जानने वाले हैं। ओवरऑल वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज से हम लोग थोड़े से आर्टिकल्स बढ़ाकर ही डिस्कस करेंगे। मैं चाहता हूं कि आपके सारे आर्टिकल्स कवर हों, ठीक है। मैं अपनी पूरी कोशिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको कंटेंट यहाँ पर फ्री में मिलता रहे और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों की यहाँ पर हेल्प हो जाए। ऐसे ही आपका, आपने सुबह देखा होगा द हिंदू का वीडियो, द हिंदू के वीडियो में भी मैं पूरा कोशिश करता हूँ कि सारे आर्टिकल को प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से हिट करूँ। उसी प्रकार से Daily Current Affairs के वीडियो के अंदर भी मेरी यही कोशिश रहती है, ठीक है। और इन सब का पीडीएफ वगैरह आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाता है। तो आपको पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, Deepak Yadav Education उस चैनल का नाम है, जाकर उसको ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर आपको Daily Current Affairs का पीडीएफ भी मिल जाता है, साथ ही साथ द हिंदू का पीडीएफ भी मिल जाता है। साथ ही साथ आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर, ये Deepak Yadav Education है। और क्या है कि ये जो दोनों ही चीज़ें हैं, इन दोनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर आप फॉलो कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ तक पहुँच गए हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक करोगे बहुत सपोर्ट मिलेगा, मैं और भी बहुत कुछ कर सक करना आ, आगे कर पाऊंगा आप लोगों के लिए। साथ ही साथ यहाँ पर क्या होता है ना, वीडियो बहुत सारे लोगों तक रीच भी होता है, तो एक सपोर्ट आपका यहाँ पर ये मिल जाता है। अब फटाफट हम लोग रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम लोग एक यूनिक वे में अपने इस वीडियो का डिस्कशन करते हैं। जो करंट इश्यूज होते हैं उनको हम कवर करते ही करते हैं, साथ ही साथ में जो हम लोग प्रीवियस डे के आर्टिकल डिस्कस करते हैं उनका रिविजन भी करते हैं। तो जैसे हमने कल डिस्कशन किया था, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में पहला टू प्लस टू डायलॉग हुआ है, ठीक है। टू प्लस टू ये एक तरीके से मीटिंग देखने को मिली। इसके अंदर इंडिया ऑस्ट्रेलिया ने बहुत कुछ डिस्कशन किया, जैसे कोविड को लेकर ये आपस में काम करने वाले हैं। प्लस उसके बाद यहाँ पर इन्होंने डिस्कशन किया कि जो इंडो पैसिफिक वाला रीजन है उसको ओपन और फ्री बनाएंगे। प्लस उसके बाद बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर इन दोनों कंट्रीज ने मिलकर डिस्कशन किया है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूंगा यहाँ पर, ये टू प्लस टू डायलॉग क्या होता है, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था आचार्य विनोबा भावे जी के बारे में। एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है ये, इन्होंने बहुत कुछ करके दिखाया और एक तरीके से इन्होंने एक मूवमेंट चलाया था, ठीक है। एक मूवमेंट के फाउंडर थे ये। कौन सा मूवमेंट था कल मैंने आप लोगों को डिटेल में बताया था। नीचे कमेंट सेक्शन में उस मूवमेंट का नाम बताना और ये क्यों है न्यूज़ में ये भी नीचे बताना। और हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया था कि जो ये आचार्य विनोबा भावे जी हैं ये एक फॉलोवर थे महात्मा गांधी जी के, ठीक है। महात्मा गांधी जी को काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर ये फॉलो करते थे, उनके रास्ते पर चलते थे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में कल हमने डिस्कशन किया था बैटल ऑफ सारागढ़ी के बारे में। सारागढ़ी का बैटल मैंने डिटेल में कवर किया था, लगभग यहाँ पर 10 मिनट के अंदर पूरा बैटल मैंने आपको समझाया था शुरू से लेकर कि किस प्रकार से जो ये 21 सिख थे, ठीक है, जिनको एक सैल्यूट बनता है डेफिनेटली, तो इन लोगों ने किस प्रकार से यहाँ पर 10,000 अफगानों को यहाँ पे दस, दस हज़ार अफगानियों के ऊपर ये भारी पड़ गए, ठीक है। और इन 10,000 अफगानियों के अंदर से भी लगभग 200 लोगों को मार दिया था, 600 लोगों को यहाँ पे घायल किया, सिर्फ और सिर्फ 21 सिख ने, ठीक है। ये सारागढ़ी की बैटल मैं कल डिटेल में समझा चुका हूँ, नीचे कमेंट सेक्शन में बताना।
अब मैं आपसे पूछना चाहूँगा ये सारागढ़ी एग्जैक्टली क्या है, ठीक है। आपके बहुत सारे मतलब क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस बन सकते हैं, तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना सारागढ़ी क्या है एग्जैक्टली। उसके बाद हमने डिस्कशन किया था दुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में। दुगोंग एक जानवर है, ठीक है। अब इसको लेकर भारत में पहली बार एक कंजर्वेशन रिजर्व बनाया जाएगा। पहला क्वेश्चन, ये कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ पे बनाया जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, ये जो दुगोंग जानवर है ये कौन से स्टेट का एनिमल है, ठीक है, ये कौन से मतलब हाँ स्टेट का एनिमल आप कह सकते हो, स्टेट एनिमल है, कौन से स्टेट का स्टेट एनिमल ये देखने को मिलता है। तो दो क्वेश्चन आपके यहाँ पे भी बन जाते हैं। देन उसके बाद हमने डिस्कशन किया था स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण के बारे में। अभी इसका फेज टू लॉन्च किया गया। यहाँ पर हम लोग कोशिश कर रहे हैं ओपन डेफिकेशन फ्री के ऊपर, यानी कि खुले में शौच बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि इससे बहुत सारे यहाँ पर अनहाइजीनिक कंडीशंस देखने को मिलती हैं। तो ओपन डेफिकेशन फ्री हम लोग अपने कंट्री को बना सके, उसके लिए यहाँ पर ये स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण को देखने को मिला। मैं भी डिजिटल 3.0 करके यहाँ पर एक पोर्टल लॉन्च हुआ। ये जो मैं भी डिजिटल 3.0 यहाँ पर बोला गया, जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, यानी कि जो यहाँ पर गलियों के अंदर बहुत सारे वेंडर्स देखने को मिलते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं, अपना फल लगाते हैं, अपना ठेला लगाते हैं, वो लोग भी पेटीएम का इस्तेमाल करें, फ़ोनपे का इस्तेमाल करें, मतलब कि वो लोग क्यूआर कोड लगाएं, ठीक है। आप लोग जाते हो शॉप पर, उस क्यूआर कोड को स्कैन करते हो, ठीक है। तो क्या होगा, इससे हम लोग डिजिटली जो ट्रांजैक्शन है वो ज़्यादा से ज़्यादा कर पाएंगे और डिजिटलाइज इंडिया की तरफ जो हमारा फोकस है उसको हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा पाएंगे, ठीक है। ये हमने देखा था कल। तो इस पर यही फोकस किया गया है कि जो भी स्ट्रीट वेंडर्स है उनको ये क्यूआर कोड एक तरीके से प्रोवाइड किया जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पर उनको ट्रेनिंग दी जाएगी किस प्रकार से ट्रांजैक्शन करना है, किस प्रकार से पैसा रिसीव करना है, प्लस कैसे पेमेंट करना है, ये भी ट्रेनिंग देने की बात की गई है। तो यहाँ पे बोला गया मैं भी डिजिटल 3.0 करके इनिशिएटिव है ये। उसके बाद कल हमने डिस्कशन किया था कंटेनर शॉर्टेज के बारे में। तो अभी हम लोग देख रहे हैं दुनिया भर में जो कंटेनर होते हैं उसके अंदर शॉर्टेज देखने को मिला। कंटेनर बाय द वे वही चीज़ जिसके अंदर आप सामान भेजकर दूसरे कंट्रीज में भेजते हो, एक्सपोर्ट करते हो, तो इन्हीं कंटेनर के अंदर बड़े बड़े कंटेनर होते हैं लोहे के, उनके अंदर सामान डालकर शिप के थ्रू यहाँ पर भेजा जाता है। तो ये कंटेनर का शॉर्टेज देखने को मिला। इस कंटेनर के शॉर्टेज की वजह से आज के टाइम पर दुनिया भर में बहुत बुरा इंपैक्ट पड़ रहा है, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ पर आप कह सकते हो कि इंडिया के ऊपर भी बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ रहा है। तो ये यहाँ पे हम लोगों ने देखा था। तो एक कंटेनर क्राइसिस निकल कर आया है साल 2021 के अंदर। कल हमने डिटेल में इसको समझा था। बाय द वे आप एक बार वीडियो जाकर रिवाइज कर सकते हो, वहाँ पर भी चीज़ों को देख सकते हो। जिन्होंने नहीं देखा है, जिन्होंने देखा है वो इन सब जो भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए उनका जवाब दें। आगे बढ़ेंगे, स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। आज का जो सबसे पहला आर्टिकल है वो आपका इंटरनेशनल न्यूज़ होने वाली है, आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। और यह जो आईआर का पॉइंट है ना, ये आपका जीएस पेपर टू के अंदर स्टैंड करता है, तो आपको मालूम होना चाहिए अपने सिलेबस के बारे में। अब जो ये पहला टॉपिक है, देखो ये आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, प्लस साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो मतलब ज़बरदस्त आर्टिकल है। एक एक करके हम लोग सब चीज़ डिस्कस करेंगे। आपसे मेंस में डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा पूछा जा सकता है, इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हम लोग अगर युद्ध में क्या करें अगर हम लोग रोबोट का इस्तेमाल करें तो इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या चैलेंजेस इसके अंदर देखने को मिलेंगे, उस चैलेंजेस को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, है ना एक अच्छा क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्या है, रोबोट्स इन वॉरफेयर करके एक आर्टिकल है। तो इसराइल ने क्या करा, अपना एक रोबोट बनाया है। वो रोबोट कुछ इस प्रकार का आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। ये क्या करेगा, जो एक तरीके से बॉर्डर होगा वहां पर दस्तक देगा। इसके अंदर गन्स वगैरह भी हैं, स्मार्ट गन्स वगैरह आपको देखने को मिलेगा। और क्या है कि इस स्मार्ट गन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, तो मतलब कि लोग की ज़रूरत नहीं है, सोल्जर्स की ज़रूरत नहीं है, ये मशीन सारा काम कर सकती है। लेकिन कुछ दिक्कतें भी तो होंगी डेफिनेटली, यहाँ पर ये मशीन है तो कुछ ना कुछ दिक्कतें भी होंगी। वो क्या क्या होंगी सब कुछ हम लोग एनालाइज करेंगे। तो न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि रिसेंटली यहाँ पर देखने को मिला इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री है, ठीक है, इन्होंने एक रिमोट कंट्रोल आर्म्ड रोबोट को अनवील किया, बताया कि हम लोगों ने रोबोट बना लिया है और ये रोबोट है रेक्स एम के टू। ये आप देख पाओगे, ये है वो वाला एग्जैक्टली रोबोट। ओके, ये क्या करेगा, जो बैटल जोन्स होते हैं वहां पर एक तरीके से दस्तक दे सकता है, साथ ही साथ यहां पर ये ओपन फायर भी कर सकता है। और यहाँ पे ऑब्वियस ही बात है बहुत सारे एथिकल डिलेमास देखने को मिलेंगे। देखो दिक्कतें भी होंगी प्लस इसके फायदे भी होंगे, वो सब क्या होगा आगे मैं आपको बताऊंगा। आर्टिकल Indian Express से लिया गया है। देखो इस आर्टिकल को Indian Express के साथ द हिंदू ने भी कवर किया, हिंदुस्तान टाइम्स ने भी कवर किया और भी बहुत सारे न्यूज़पेपर है, लाइव मिंट ने भी कवर किया है। तो आर्टिकल हमारे लिए डेफिनेटली बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि देखो ये जो एक तरीके से रोबोट है, इससे यहाँ पर काफ़ी सारे डेंजर्स भी देखने को मिलेंगे। इसके कहीं ना कहीं देखो बार बार वही बात हो रही है, कहीं ना कहीं हमारे सोल्जर्स को प्रोटेक्ट भी करेगा, प्लस यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारे लिए भी ये डेंजर यानी खतरा हो सकता है। अब हम बात करते हैं इस रोबोट के बारे में। सबसे पहले हम इस रोबोट के फीचर्स के बारे में जानेंगे। जो ये रोबोट है ना, ये कहीं ना कहीं बहुत सारी इंटेलिजेंस को गैदर कर सकता है, ठीक है। आप कह सकते हो कि यहाँ पर आ, मतलब इतना अच्छा काम कर सकता है कि जो सोल्जर्स इंजर्ड हो गए उनको कैरी कर सकता है, ठीक है, और कुछ भी यहाँ पर सप्लाई करना हो तो वो कर सकता है, प्लस यहाँ पर जो टारगेट हो गया उनको स्ट्राइक कर सकता है। तो इतना काम है इस रोबोट का, ये सब कुछ कर सकता है। क्या इससे पहले कोई रोबोट इसराइल इस्तेमाल कर रहा है ये, या फिर ये कोई नया कॉन्सेप्ट है? तो देखो इससे पहले भी यहाँ पर इसराइल ऐसा ही सिमिलर जो है एक व्हीकल इस्तेमाल कर रहा है, उसको नाम दिया गया है जैगुआर, ठीक है। अभी ये जो दूसरा इसका रेक्स एम के टू है, लेकिन इससे पहले वाला वो है जैगुआर। वो भी कहीं ना कहीं गाजा पट्टी के साथ जो बॉर्डर है वहां पर दस्तक देता है, क्योंकि इसराइल के जो रिलेशंस है ना, वो चाहे वो गाजा पट्टी हो, लेबनान हो, सीरिया हो, इन सबसे ही जो रिलेशंस काफ़ी हद तक खराब हैं, चाहे वो फलस्तीन हो। तो यहाँ पे क्या है, गाजा पट्टी के साथ यहाँ पर इसराइल अपना बॉर्डर शेयर करता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये दस्तक मारता है ये जो जैगुआर है वो। उसके बाद क्या दूसरी कंट्रीज इस्तेमाल करती हैं? बिल्कुल यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि यूएस हो गया, ब्रिटेन, रशिया, ये सब भी कहीं ना कहीं इस व्हीकल का इस्तेमाल करती हैं। इस व्हीकल को एज अ स्मार्ट वॉल की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। अब सबसे पहला क्वेश्चन इस व्हीकल के, यानी कि अगर आप लोग वॉर के अंदर, युद्ध के अंदर रोबोट्स का इस्तेमाल करोगे तो इसके फायदे क्या देखने को मिलेंगे, जो फेवर में आर्ग्यूमेंट्स होंगे वो क्या क्या होंगे।
सबसे पहला argument, no physiological limitation. Physiological मतलब कोई भी शारीरिक लिमिटेशन नहीं है। अगर यहाँ पे मान लो कोई सोल्जर को डिप्लॉय किया जाए तो सोल्जर को भूख भी लगेगी, प्यास भी लगेगी, नींद भी आएगी, उनको ये सब करना पड़ेगा। लेकिन क्या है, जो कोई रोबोट होगा उसकी कोई लिमिट ही नहीं होगी, वो ऑपरेट कर सकता है, 24 घंटे तक चल सकता है बिना खाना खाए, बिना सोए, बिना कुछ करे, यहाँ पर वो 24 घंटे तक दस्तक मार सकता है। पहला फायदा ये हो गया। ऑब्वियस सी बात है कुछ रिक्वायरमेंट्स होंगी उसके अंदर, बेसिक रिक्वायरमेंट्स होंगी, उसके अंदर एक अपडेट करना पड़ेगा हम लोगों को, कुछ बैटरीज वगैरह की रिक्वायरमेंट्स होंगी, वो हम लोग कर सकते हैं। बाकी उसके अंदर कोई भी ऐसी फिजियोलॉजिकल लिमिटेशन नहीं देखने को मिलेगी, वो 24 घंटे दस्तक मार सकता है। पहला फायदा ये हुआ। दूसरा फायदा यहाँ पर क्या हो सकता है, ऑपरेशनल बेनिफिट्स दे सकता है हमारे मिलिट्री को। अब जैसे कि ऑपरेशनल बेनिफिट, जैसे सबसे पहला देखो बहुत तेजी से काम करेगा, ऑब्वियसली बात है मशीन है तो इंसान से तेज काम करेगी, प्लस सस्ता बहुत है, बहुत ज़्यादा अच्छा एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, लंबे समय तक टिक सकता है, ठीक है। यहाँ पर बोला गया टारगेट एग्जैक्टली यहाँ पर देख सकता है, फास्ट टारगेट मार सकता है ये, तो ऐसा हम लोग यहाँ पर जो मिलिट्री है उसको काफ़ी हद तक ये फ़ायदा देता, देता हुआ नजर आएगा। उसके बाद यहाँ पर जो तीसरा बेनिफिट है, देखो तीसरा बेनिफिट क्या है कि इनको एक सेल्फ सेक्रीफाइसिंग मैनर में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यहाँ पर एक तरीके से इनको प्रॉपरली मैदान में उतारा जा सकता है। ये अगर यहाँ पे टूट टाट जाए या फिर इनके ऊपर अटैक हो जाए तो इतना नुकसान नहीं होगा जितना ह्यूमन लाइफ को लेकर नुकसान होगा। तो नेक्स्ट पॉइंट यही है, ये क्या करता है, जो ह्यूमन लाइफ है उसको बचाता है। देखो जो लॉस ऑफ ह्यूमन लाइफ होता है वो कम होता है। युद्ध के अंदर क्या है, जो ह्यूमन लाइफ से वो ज़्यादा जा रही है, लोगों की जान ज़्यादा जा रही है, तो वो कम होंगी, ऐसा हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये कुछ फायदे होंगे रोबोट्स के अगर हम लोग इसको युद्ध में इस्तेमाल करेंगे, ये आप लोग देख सकते हो। नाउ क्वेश्चन ये है, ऑब्वियस ही बात है जब कोई पहलू है तो उसका कुछ फायदे तो होते हैं, प्लस उसका नुकसान भी होता है, हर चीज़ का ये काम होता है। तो इसके नुकसान क्या है, अब यहाँ पे हम बात करेंगे कुछ आर्ग्यूमेंट्स इसके अगेंस्ट में। सबसे पहला आर्ग्यूमेंट ये है, lowering threshold of entry into war. देखो यहाँ पर क्या है कि एक लिमिट होती है। अब यहाँ पर क्या है ना, कहीं ना कहीं जो मशीन्स हैं ये रिस्किंग होती हैं। मशीन्स ऑब्वियसली बात है रिस्किंग होती है, इनके अंदर रिस्क बहुत होता है, और ये जो वॉरफेयर होती है, जो युद्ध होती है, इसकी कुछ कंडीशंस होती हैं, ठीक है, इन कंडीशंस के बेसिस पर युद्ध होता है। वो जो कंडीशंस है वो हेग कन्वेंशन के अंदर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, अगर यहाँ पर ये एक तरीके से जो मशीन्स है ये ह्यूमन वैल्यूज़ को अंडरस्टैंड सही से, सही से कर नहीं पाती हैं, रिस्किंग मशीन्स होती हैं, कहीं ना कहीं जो युद्ध होता है उसकी जो कंडीशंस होती हैं उसको वॉयलेट कर सकती हैं, ठीक है। तो एक तरीके से आप कह सकते हो फायदे तो हैं ही डेफिनेटली, लेकिन जो मशीन है ये रिस्की भी हो सकती है। प्लस आपने टारगेट सेट कर रखा है, टारगेट के अंदर एरर हो सकता है, ऑब्वियसली बात है मशीन है, गलती हो सकती है, मशीन फेल हो सकती है, तो यहाँ पर टारगेट के अंदर एरर देखने को मिल सकता है, टारगेट गलती से यहाँ पर आ, मतलब टारगेट के अंदर गलतियां देखने को मिल सकती हैं। प्लस उसके बाद यहाँ पर जैसे मैंने बोला कोई भी वॉर होता है तो उसके अंदर कुछ कंडीशंस होती है, वो सारी कंडीशंस आपको हेग कन्वेंशन के अंदर देखने को मिलेंगी, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, जो ये मशीन्स हैं इनको कुछ यहाँ पर अंदाज़ा नहीं है, ये कोई भी ह्यूमन लाइफ को अंडरस्टैंड नहीं कर सकती, इमोशंस को अंडरस्टैंड नहीं कर सकती।
ठीक है। और एक तरीके से यहाँ पर क्या होगा, जो ह्यूमन राइट लॉज हैं उनका वोलेशन होता हुआ नजर आएगा। मशीन बहुत बुरी तरीके से भी इस्तेमाल की जा सकती है वॉर के अंदर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो परसिस्टेंस रिस्क, यानी कि यहाँ पर एक रिस्क ऐसा है साइबर सिक्योरिटी का। देखो ऑब्वियस सी बात है, मशीन है, डेटा बहुत सारा है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है, तो यहाँ पर रिस्क भी बहुत ज़्यादा है। और एक तरीके से इस मशीन के ऊपर अगर साइबर अटैक कर लिया जाए, इसको हैक कर लिया जाए, तो इन्हीं मशीन को अपने खुद के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। मान लो यहाँ पर इसराइल है, ठीक है, इसराइल ने यहाँ पर इस मशीन का इस्तेमाल किया, गाजा पट्टी के खिलाफ इस्तेमाल किया। मान लो गाजा के अंदर कुछ लोग हैं जिन्होंने यहाँ पर इसको हैक कर लिया, और हैक करने के बाद ये एक तरीके से मशीन ये इनकी तरफ से काम करी, इनके फेवर में काम करी और इसराइल के खुद के खिलाफ काम करने लगी। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं यहाँ पर ये मशीन रिस्किंग भी देखने को मिलती है। तो ये कुछ इसके कॉन्सेप्ट हो गए जो कि अगेंस्ट में है। नाउ क्वेश्चन ये है इसके वे फॉरवर्ड क्या हो सकते हैं, मतलब इसका सुझाव क्या हो सकता है। सबसे पहले आपको देखना है आज के टाइम पर टेक्नोलॉजिकल रिवॉल्यूशन है, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये पूरा का पूरा एक तरीके से टेक्नोलॉजी क्रांति आ चुकी है। यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, हर काम टेक्नोलॉजी के बेसिस पर चल रहा है। तो बिल्कुल हम लोगों को यहाँ पर टेक्नोलॉजी पर उतरना भी चाहिए, लेकिन क्वेश्चन यह है उसकी प्रोडक्टिविटी को भी आपको इंक्रीज़ करना पड़ेगा। ज़रूरत यह है ना कि उसको एफिशिएंसी को इंक्रीज़ करो, उसके प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो मशीन ही बेकार हो और एक तरीके से हमारे खिलाफ ही वो इस्तेमाल कर दी, करवा दी जाए। उसके बाद यहाँ पर क्या है कि जब भी आप रोबोटिक्स को किसी युद्ध में उतार रहे हो या रोबोट को किसी युद्ध में उतार रहे हो, तो वहाँ पर फैलाने से पहले आपको उसको ऊपर प्रॉपर रिसर्च करनी पड़ेगी, ठीक है। प्रॉपर आपको रिसर्च की ज़रूरत है ताकि यहाँ पे लॉस ना हो, लोगों का लॉस ना हो और एक तरीके से जो लॉस है वो कम से कम देखने को मिले। तो इन चीज़ के ऊपर फोकस हम लोग रख सकते हैं। यह था कंप्लीट आर्टिकल, आई होप आपको समझ में आ गया होगा और यहाँ तक समझ में आ आया है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना, आपको डेफिनेटली कुछ नई चीज़ यहाँ पर जानने को मिली होगी। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और एनवायरनमेंट स्टैंड करता है जीएस पेपर टू के अंदर। यहाँ पे चर्चा हो रही है जो ग्लोबल वार्मिंग है उसका इंपैक्ट परमाफ्रॉस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो ये ग्लोबल वार्मिंग का इंपैक्ट क्या है इसको हम लोग समझेंगे। आर्टिकल Indian Express का है। अगेन ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि एक लेटेस्ट आईपीसीसी की रिपोर्ट आई थी। बाय द वे आईपीसीसी की फुल फॉर्म क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आप लोगों को पहले कवर करवा चुका हूँ इसके बारे में। तो आईपीसीसी की जो रिपोर्ट है, लेटेस्ट रिपोर्ट, इन्होंने यहाँ पर बोला जो ये ग्लोबल वार्मिंग आज के टाइम पर देखने को मिल रही है, मतलब जो टेम्परेचर है वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है हमारे दुनिया भर का। इससे क्या हो रहा है, will result in reduction in Arctic permafrost. जो परमाफ्रॉस्ट है इस ये कम होता हुआ नजर आएगा। ऑब्वियस सी बात है जो परमाफ्रॉस्ट है वो पिघल रहा है। जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है इससे ग्लेशियर पिघल रहे हैं ना, उसी प्रकार से आप समझ सकते हो कि ग्लोबल वार्मिंग के होने से जो परमाफ्रॉस्ट है वो भी पिघलते हुए नजर आ रहे हैं। और जब परमाफ्रॉस्ट पिघलते हैं तो इसमें सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि इनके अंदर से ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं और ग्रीन हाउस गैसेस हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत खतरनाक है, चाहे वो मीथेन हो, कार्बन डाइऑक्साइड है, चाहे वो वेरियस गैसेस हों। तो यहाँ पर ये रिलीज, ये रिलीज होती हैं। अभी आपको समझाऊंगा, डोंट वरी। इस वाले रीजन की बात हो रही है कि यहाँ पर आपको ये परमाफ्रॉस्ट पिघलता हुआ नजर आएगा।
सबसे पहले हम जानेंगे ये तो परमाफ्रॉस्ट एग्जैक्टली होता क्या है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये जो पिक्चर है, ये नीचे आप लोग देख पा रहे हो कुछ बर्फीला यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है, कुछ ऐसी सॉइल है ये, ऐसी सॉइल यानी मिट्टी है ये जो कि कई साल से, लगभग दो साल से लगातार यहाँ पर माइनस थर्टी टू डिग्री के अंदर रहती है। और माइनस थर्टी टू डिग्री का मतलब एकदम बर्फीला, एकदम एक तरीके से आप कह सकते हो माइनस थर्टी टू फ़ारेनहाइट के अंदर मतलब एकदम ठंडा हो जाना, तो दो साल तक यहाँ पर ये रहता है। तो परमाफ्रॉस्ट कोई भी ऐसा ग्राउंड जो कि कंप्लीटली फ्रोजन हो, बिल्कुल जमा हुआ हो और वो पिछले दो सालों से लगभग थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट के अंदर में एक तरीके से निकल रहा हो, तो मतलब दो साल से मतलब इस पूरी कंडीशन के अंदर ये देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से जो ये एक तरीके से लैंड होता है वो पूरा जम जाता है, वो फ्रोजन हो जाता है, उसको हम लोग परमाफ्रॉस्ट बोलते हैं। तो ये जो परमानेंट फ्रोजन ग्राउंड्स होते हैं ना, ये ज़्यादातर कहाँ पर देखने को मिलते हैं? हाई माउंटेन रीजन्स पर देखने को मिलते हैं, जहाँ पर आपको माउंटेन्स देखने को मिलेंगे। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इस वाले माउंटेन है, यहाँ पर कुछ लैंड है, तो ये परमाफ्रॉस्ट कहलाएगा। ठीक है, तो ऐसे रीजन्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो ऊंचाई पर जगह होती हैं, नॉर्थ पोल साउथ पोल पे यहाँ पर आप कह सकते हो ये परमाफ्रॉस्ट ज़्यादा देखने को मिलते हैं। प्लस परमाफ्रॉस्ट आज के टाइम पर दुनिया भर में पंद्रह परसेंट का लैंड कवरेज करते हैं, मतलब पंद्रह परसेंट जो दुनिया भर में लैंड है वो परमाफ्रॉस्ट से ही कवर है। और ये जो ग्राउंड है वो बिल्कुल जमे पड़े हैं। परमाफ्रॉस्ट रीजन हमेशा ही स्नो से कवर नहीं होती। अगर आप सोचो कहीं कि बर्फ़ होगा तो परमाफ्रॉस्ट लगेगा, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप देख पाओगे परमाफ्रॉस्ट वाला रीजन है, ये बर्फीला रीजन तो नहीं है ना, लेकिन फिर भी परमाफ्रॉस्ट है, तो ऐसा नहीं है कि परमाफ्रॉस्ट हमेशा बर्फ से ही कवर रहेगा। तो ये लैंडस्केप होता है, अगर परमाफ्रॉस्ट का लैंडस्केप लंबा दूर तक आपको ये परमाफ्रॉस्ट देखने को मिलेगा तो उसको टुंड्रा बोला जाता है, जहां पर एक तरीके से ट्री लेस प्लेन ही होता है। मतलब कि यहाँ पे कोई पेड़ दिख रहा है आपको? कोई पेड़ नहीं दिख रहा, ये आपको परमाफ्रॉस्ट की तौर पर कहलाया जाएगा। नाउ अब हम बात करते हैं परमाफ्रॉस्ट के कुछ एक तरीके से स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो होता क्या है, नीचे परमाफ्रॉस्ट है जैसे हम लोगों ने बात करा। अब क्या है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, मतलब सन से गर्मी ज़्यादा बढ़ रही है, प्लस धरती पर पड़ रही है। अब पड़ेगी तो जो परमाफ्रॉस्ट है नीचे की साइड हम लोगों ने देखा ये पिघलेगा, ठीक क्या होगा, ये वार्म होगा, ये गर्म होगा, तो इससे क्या होगा, जो फ्रोजन ऑर्गेनिक मैटर है ये पिघलेगा। जो यहाँ पे जो ऑर्गेनिक मैटर जमा हुआ है, ऑब्वियस सी बात है ये दो साल से minus thirty two thirty two degree Fahrenheit के अंदर है। ठीक है, अब क्या होगा, जब इस पर आप गर्मी दोगे तो इसके अंदर जो भी ऑर्गेनिक मैटर जमा हुआ है वो पिघलेगा। अब जब वो पिघलेगा तो इससे क्या होगा, चौथा स्टेप ये देखने को मिलेगा, इसके अंदर से कार्बन रिलीज होगा। अब आप कहोगे कार्बन क्यों रिलीज होगा, क्योंकि परमाफ्रॉस्ट एक ऐसी चीज है, एक ऐसा ग्राउंड है जो कि कार्बन को एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, कार्बन को एब्जॉर्ब करता है, यानी कि पोल्यूशन को कम करता है। अगर परमाफ्रॉस्ट ज्यादा होगा तो पोल्यूशन को कम करेगा, लेकिन अगर परमाफ्रॉस्ट पिघलेगा, ये मेल्ट होगा, तो इससे पोल्यूशन बढ़ेगा। तो कार्बन रिलीज होता है एटमॉस्फेयर के अंदर, ग्रीन हाउस गैसेस, मीथेन हो गया, ये इंक्रीज होता हुआ नजर आता है। ठीक है, जो ये एमिशंस है ये परमाफ्रॉस्ट के अंदर लगातार बढ़ते हैं जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता है। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा, परमाफ्रॉस्ट मेल्ट होगा, परमाफ्रॉस्ट मेल्ट होगा तो इसके अंदर से जो कार्बन है वो इंक्रीज होता हुआ नजर आता है। ठीक है, तो परमाफ्रॉस्ट के बारे में आई होप आपको समझ में आ गया होगा क्या है एग्जैक्टली। तो जो परमाफ्रॉस्ट है लगभग पंद्रह सौ बिलियन टन्स ऑफ कार्बन यहाँ पर आप कह सकते हो ये एक तरीके से स्टोर कर लेता है अपने अंदर। तो यहाँ पे कुछ और चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि यहाँ पे परमाफ्रॉस्ट के अंदर एक खास बात यह है, ये एक तरीके से कार्बन एब्जॉर्बर होता है, कार्बन को एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, अगर यहाँ पर ये इसके ऊपर इफेक्ट डालोगे, इसके ऊपर ग्लोबल वार्मिंग पड़ेगा, एक तरीके से यहाँ पर गर्मी पड़ेगी तो ये पिघलेगा भी, ऑब्वियस सी बात है, तो ये कार्बन को रिलीज कर देगा। तो ये कहीं ना कहीं नुकसान वाली बात भी देखने को मिलती है। इसी वजह से बोला गया कि जो ग्लोबल वार्मिंग का इंपैक्ट है परमाफ्रॉस्ट पर वो बहुत खतरनाक है, इससे हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ से बहुत सारी जहरीली गैसेस निकल रही हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं कंसर्न वाली बात क्या है, चिंता वाली बात क्या है। तो सबसे पहला इंफ्रास्ट्रक्चर को अफेक्ट करेगा। देखो जो ये परमाफ्रॉस्ट वाला एरिया है और बहुत सारे एरिया ऐसे होते हैं जहां पर रोड्स बनी हुई हैं, बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, ठीक है, रोड्स बिल्डिंग्स बनी हुई है, तो ऑब्वियसली बात है इनको अफेक्ट करेगा, ये बर्बाद होते हुए नजर आएंगे। प्लस उसके बाद ग्रीन हाउस गैसेस निकलेंगी। ग्रीन हाउस गैसेस मैंने अभी आपको बताया है कॉन्सेप्ट, इसके अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड हो गया और भी बहुत सारी गैसेस हो गई, वो निकलती हुई नजर आएंगी। प्लस उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इसका जो नेचर है ना वो कार्बन स्टोर हाउस का नेचर है। जो परमाफ्रॉस्ट है ये कार्बन को अपने अंदर स्टोन स्टोर करता है, लेकिन अगर आप इस पर ग्लोबल वार्मिंग का इंपैक्ट देखोगे तो यहाँ पर ये पिघलेगा और पिघलने के बाद क्या करेगा, कार्बन को एमिट करेगा। तो एक चिंता वाली बात ये भी देखने को मिल जाती है। प्लस उसके बाद ये कार्बन को एमिट करता है, उसके साथ साथ नए नए बैक्टीरियाज हो गए, नए नए वायरस हो गए, उनको भी एनवायरमेंट के अंदर रिलीज करता है। और ये नए नए बैक्टीरियाज, नए नए वायरस जो होते हैं वो एक ना एक नई बीमारी लेकर आ जाते हैं हमारे सामने। ये हमें कंडीशंस देखने को मिलती हैं। ओके, अब यहाँ पर क्या है स्टेप्स टू बी टेकन, यहाँ पर क्या क्या स्टेप्स लेने चाहिए। सबसे पहला आपको क्लाइमेट चेंज को टैकल करना पड़ेगा। देखो यहाँ पर हर एक आर्टिकल के अंदर ये चीज़ मेंशन्ड होती है। आपने अपना टारगेट रख रखा है 2030 तक, 2050 तक, तो भाई उसको फॉलो करो। प्लस क्लाइमेट चेंज के ऊपर फोकस करो और यहाँ पर जो ये टेम्परेचर है उसको कंट्रोल करो, जो इरोजन हो रहा है यहाँ पर वो कम से कम हो। प्लस देखो आज के टाइम पर क्या हो रहा है ना, जो इंडोनेशिया के अंदर इंडोनेशिया के अंदर जो इंडोनेशियन आर्किटेक्ट हैं इनको एक अवार्ड भी मिला। क्यों? क्योंकि इन्होंने आर्कटिक को वापस से रिफ्रीज करा है। मान लो जो आर्कटिक है बर्फीला, ये पिघल गया, इसको वापस से जमाया गया, वापस से रिफ्रीज किया गया। रिफ्रीज मतलब वापस से जमाना। तो यह आर्टिफिशियल मेथड मेथड इस्तेमाल किया गया है। ऐसा मेथड हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर उसकी थिकनेस को इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये स्टेप्स उठाए जा सकते हैं कि हम लोग जो भी आर्कटिक रीजन है उसको वापस से रिफ्रीज किया जा सके। ओके, तो ये कुछ यहाँ पर सोल्यूशंस हुए। नाउ बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल अगेन एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और अगेन एनवायरनमेंट आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है पीलीभीत टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश के बारे में। यहाँ पे आर्टिकल आप देख पाओगे द हिंदू का है और द हिंदू एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है। हुआ क्या है, जो एलिफेंट्स है वो नेपाल से निकल कर आए और इन्होंने बहुत सारी क्रॉप्स को डैमेज करा है यूपी के अंदर। और यहाँ पर आप देख सकते हो रिसेंटली एक झुंड था एलिफेंट का, ये कहाँ से निकल कर आया, शुक्लपंथा नेशनल पार्क से निकल कर आया और ये पीलीभीत टाइगर रिजर्व पर पहुंचा और इस टाइगर रिजर्व पर जो फार्मर्स की फसलें थी वो बर्बाद करी हैं। तो हम लोग इसको सबको डिस्कस करेंगे। जो ये शुक्लपंथा नेशनल पार्क है ना, ये नेपाल के तराई वाले रीजन में देखने को मिलेगा। नेपाल का तराई रीजन कौन सा है, तो ये नेपाल का मैप है। नेपाल का जो एक तरीके से नीचे वाला रीजन है, बिल्कुल यहाँ पर आप कह सकते हो नीचे वाला रीजन है, इसको तराई बोलते हैं। इसके अंदर बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स पड़ते हैं, नेपालगंज, भैरहवा और उसके बाद यहाँ पर सिमारा, कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये जगह पड़ती हैं। तो ये तराई वाले रीजन में पड़ती हैं, तो आपको ध्यान रखना है। जो ऊपर वाला रीजन है इसका वो माउंटेन डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पहाड़ ही पहाड़ हैं। और जो ये वाला बीच वाला ये हिल डिस्ट्रिक्ट है नेपाल का, जो नीचे वाला रीजन है तराई वाला रीजन है।
और जो ये नीचे वाला रीजन है इससे यहाँ पर इंडिया से बाउंड्री शेयर करता है। यहाँ पर इंडिया से जैसे कि उत्तर प्रदेश की बाउंड्री आ जाती है, उत्तराखंड की बाउंड्री आ जाती है, बिहार की बाउंड्री आ जाती है, तो यहाँ पर इंडिया से बहुत सारी बाउंड्रीज को शेयर करता है। कौन सा? तराई वाला रीजन, ये आप लोग को ध्यान देना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके बारे में। सबसे पहले पीलीभीत टाइगर रिजर्व चर्चा में आया है तो इसके बारे में देख लेते हैं। पीलीभीत टाइगर रिजर्व जो है एक तरीके से जो एक तरीके से पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर लोकेटेड है। पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट आपको उत्तर प्रदेश के अंदर देखने को मिलेगा। पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट, लखीमपुर खीरी डिस्ट्रिक्ट, उसका बहराइच डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश, वहीं पर आपको ये देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व है इसको टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया था 2014 के अंदर, इसको डेजिग्नेट किया गया और इसको इंडिया का पैंतालीसवां टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट के तौर पर देखा गया। 2020 के अंदर एक इसको इंटरनेशनल अवार्ड मिला था जिसका नाम था अवार्ड टीन टू टू। इसका मतलब यह है टाइगर की पॉपुलेशन पिछले चार साल के अंदर यहाँ पर डबल हो चुकी थी, उसकी वजह से यहाँ पर इसको अवार्ड मिला। साथ ही साथ यहाँ पर ये एक तरीके से यहाँ पे क्या बनाता है, तराई आर्क लैंडस्केप बनाता है। तराई क्या है वो मैंने आपको बता दिया, नेपाल बॉर्डर के साथ आपको तराई वाला रीजन देखने को मिलता है, जो कि अभी हम लोगों ने ये डिस्कस किया। देखो जो ये पीलीभीत टाइगर रिजर्व है इसके बहुत सारे लिंकेजेस हैं, बहुत सारी जगह से लिंक होता है, जैसे कि सुराही रेंज से लिंक होता है, लग्गा बग्गा शुक्लपंथा नेशनल पार्क से लिंक होता है, ये नेपाल के अंदर है, और सुरा, सुराही रेंज ये कॉर्बेट के अंदर है, ठीक है, एक तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो कॉर्बेट वाला है। और उसके बाद किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये दुधवा टाइगर रिजर्व की बात हो रही है, दुधवा वाली जगह की बात हो रही है, ठीक है, सॉरी दुधवा वाले की जगह बात हो रही है। तो यहाँ पर जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व है ये अलग अलग जो एरियाज है उनसे यहाँ पर लिंक करता है, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। यहाँ पे अलग अलग फ्लोरास फौनास पाए जाते हैं, लगभग 127 यहाँ पर एनिमल की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, 326 बर्ड की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, 2100 फ्लावरिंग प्लांट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे इस पीलीभीत टाइगर रिजर्व के अंदर। एनिमल्स की बात करें तो टाइगर देखने को मिलता है, swamp deer, Bengal florican, leopard वगैरह यहाँ पे पाए जाते हैं। और प्लांट की बात करें तो बहुत सारे प्लांट्स पाए जाते हैं, बहुत सारी वाटर बॉडीज भी पाई जाती हैं। जैसे आप लोग देख सकते हो यहाँ पर उत्तर प्रदेश का अगर हम बात करें तो यहाँ पे दुधवा टाइगर रिजर्व आपको ये वाला यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो उसके बाद बहुत सारी सेंचुरीज हैं यहाँ पर, जैसे रेड वाला जो स्टार है ये सारी आपको यहाँ पर सेंचुरीज देखने को मिलती हैं। ओके, नाउ अब बात करते हैं तराई आर्क लैंडस्केप के बारे में। तो तराई आर्क लैंडस्केप के बारे में भी हम लोग डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। ये एक तरीके से ये जो एरिया है ये स्प्रेड होता है इंडिया का जो स्टेट है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, ये सब क्या करते हैं बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। कहाँ से? जो नेपाल की लो लाइंग हिल्स हैं इनसे, ठीक है। यहाँ पर जो नीचे वाला एरिया है इनसे यहाँ पर एक तरीके से ये बाउंड्रीज को शेयर करते हैं, इसी को तराई वाला रीजन बोला जाता है। यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत सारे टाइगर रिजर्व पाए जाते हैं, जैसे कि कॉर्बेट टाइगर रिजर्व हुआ उत्तराखंड के अंदर, और उसके बाद उत्तराखंड के अंदर राजाजी नेशनल पार्क हुआ, उत्तर प्रदेश के अंदर दुधवा टाइगर रिजर्व हुआ, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार के अंदर हुआ। तो ये सारे टाइगर रिजर्व यहाँ पर देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमी स्टैंड करता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है transportation and marketing assistance scheme के बारे में। तो ये स्कीम क्या है इसको हम लोग समझेंगे। सबसे पहले आप देखोगे ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में जो ministry of commerce and industry है इन्होंने एक तरीके से यहाँ पर ये इस स्कीम को रिवाइज किया है। ठीक है, इन्होंने बोला जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है उसके, उसको जब आप एक्सपोर्ट वगैरह करोगे तो वहाँ पर आपको कुछ छूट मिलेगी। तो ये स्कीम कब से इफेक्टिव होने वाली है? एक एक अप्रैल 2021 के बाद से, और आप कह सकते हो ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक यहाँ पर ये इफेक्टिवली काम करेगी। इस स्कीम को लॉन्च किया गया था साल 2019 में ताकि कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जा सके लोगों को जो भी यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पर जब हम लोग कुछ उनको छूट देंगे तो क्या होंगे, वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने की सोचेंगे, तो एक्सपोर्ट हमारे कंट्री का इंक्रीज होगा। ठीक है, तो ये जो एक्सपोर्ट है ये कहाँ कहाँ पर किया जा रहा है? यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के अंदर किया जा रहा है, तो वहीं पर कुछ छूट प्रोवाइड करवाई जा रही है भारत सरकार के द्वारा। आप कह सकते हो साल 2018 की बात है, गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी को अप्रूव किया था, जहां पर हम लोग अपना जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट है उसको इंक्रीज करने की पूरी तरह से कोशिश कर रहे थे। उसके बाद यहाँ पर जो अपीडा है, agriculture and processed food product export development authority, ये बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है, ये भी यहाँ पर यही काम कर रही थी कि भारत का जो एग्रीकल्चर और फूड प्रोडक्ट है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हो, वो कंट्री से ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट किया जा सके। तो इसी वजह से आप कह सकते हो यहाँ पर ये एक तरीके से टी एम ए स्कीम है, मतलब कि transport and marketing assistance scheme है। यहाँ पर सरकार क्या करेगी, जो भी आप कह सकते हो मान लो कि यहाँ पर एक एक्सपोर्टर है, ये एक तरीके से एक्सपोर्ट करेगा प्रोडक्ट दूसरी जगह पर, जैसे मैंने आपको बताया यूरोप या फिर नॉर्थ अमेरिका के अंदर यहाँ पर ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करेगा। तो जब ये प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किया जाएगा तो इसके ऊपर कुछ चार्जेस लगते हैं, भेजने का चार्जेस लगेगा, तो इन चार्जेस को वापस कर दिया जाएगा एक्सपोर्टर को। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, वापस से फेर देगी, लौटा देगी कुछ पोर्शन फ्राइट चार्जेस का, प्लस यहाँ पर कुछ असिस्टेंस देगी जो भी एक्सपोर्टर है उनको। इससे क्या होगा, हमारे कंट्री का एक्सपोर्ट होगा। जो आज के टाइम पर स्कीम को रिवाइज किया गया है, जिस वजह से स्कीम चर्चा में है, तो इस रिवाइज स्कीम के अंदर डेयरी प्रोडक्ट्स को भी इंक्लूड किया गया। डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए, साथ ही साथ जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हो गए, यहाँ सभी पर, इन्हीं सभी चीज़ों के ऊपर असिस्टेंस दिया जाएगा। जो रेट ऑफ असिस्टेंस है इसको बढ़ा दिया गया है और एक तरीके से पचास परसेंट एक्सपोर्ट, पचास परसेंट असिस्टेंस दिया जाएगा सी के एक्सपोर्ट पर, और हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट दिया, हंड्रेड परसेंट असिस्टेंस दिया जाएगा जब आप एयर के थ्रू एक्सपोर्ट करोगे। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। अभी मैंने आपको एग्रीकल्चर पॉलिसी 2018 के बारे में बताया है, ये आप लोग यहाँ से पढ़ सकते हो। मैंने सारी चीज़ें डाल दी हैं, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग जो है एक बार रीड कर सकते हो। नाउ एक बॉडी के बारे में मैंने बताया था अपीडा, जिसने यहाँ पर मेन फोकस रखा है कि एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा हो हमारे कंट्री का। तो अपीडा क्या है, इसकी फुल फॉर्म मैंने आप, अभी आप लोगों को बताई, agriculture and processed food product export development authority इसकी फुल फॉर्म है। अपीडा एक नॉन ट्रेडिंग स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको भारत सरकार ने बनाया था, और यहाँ पर इसका मेन काम यही था कि हमारे कंट्री का जो एग्रीकल्चर है उसको एक तरीके से बढ़ा सके आगे। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा, और इसका मेन काम मैंने अभी आप लोगों को बता ही दिया है। अब यहाँ पर जो ये एक तरीके से ट्रांसपोर्ट मार्केटिंग असिस्टेंस स्कीम है, इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं। पहला ऑब्जेक्टिव ये है कि असिस्टेंस प्रोवाइड करवाना, मैंने आप लोगों को बता दिया कि अगर यहाँ पर कुछ चार्जेस वगैरह एक्सपोर्टर दे रहा है तो उसको वापस कर देगी सरकार। प्लस यहाँ पर उसके बाद एक तरीके से जो डिसएडवांटेज देखने को मिलता है हायर कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन का, वो कम से कम करना। उसके बाद जो भी ब्रांड है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की उसको प्रमोट करना दुनिया भर में, यहाँ पर ये फोकस रखा जाता है। ठीक है, ये फोकस रखा जाता है किसके थ्रू, इस स्कीम के थ्रू यहाँ पर ये फोकस रखने की बात की गई है।
आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी आता है आपका जीएस पेपर थ्री के अंदर। आज के सारे आर्टिकल जीएस पेपर थ्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट आपको नजर आ रहे होंगे। यहाँ पे आर्टिकल में चर्चा हो रही है एटीएल स्पेस चैलेंज 2021। ये क्या है? तो न्यूज़ में क्यों होता है? क्योंकि हाल ही में जो नीति आयोग का अटल इनोवेशन मिशन है, एटीएल मतलब अटल इनोवेशन मिशन यहाँ पर नाम है। देखिए एक तो एआईएम भी बोला गया है, इसने यहाँ पर कोलेबरेट किया इसरो के साथ और कोलेबरेट किया सीबीएसई के साथ। और आप कह सकते हो सॉरी यहाँ पर एटीएल अलग है तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आप कह सकते हो नीति आयोग का जो ये अटल इनोवेशन मिशन है, इन, इन्होंने कोलेबरेट करा इसरो के साथ, सीबीएसई के साथ, और कोलेबरेट करने के बाद इन्होंने एटीएल स्पेस चैलेंज 2021 को लॉन्च कर दिया है। इसी के साथ बोला जो हमारा यूनियन कैबिनेट है जून 2020 में इन्होंने डिसाइड किया था कि ये एक स्पेस सेक्टर को ओपन करेंगे, किसके लिए? प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन के लिए। और इसी के साथ यहाँ पर इन्होंने एक तरीके से एंटिटी बनाई थी Indian National Space Promotion Authorisation Centre, जिसको इन स्पेस बोला जाता है, ताकि जो प्राइवेट कंपनीज हैं इनका ज़्यादा से ज़्यादा आप कह सकते हो कि यहाँ पर पार्टिसिपेशन देखने को मिले भारत के स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। ठीक है, तो प्राइवेट पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए काम किया गया। अभी यहाँ पर जो ये स्कीम लाई गई है, ये एक तरीके से यहाँ पर इसका मेन काम यह है जो बच्चे हैं क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के जो बच्चे हैं उनको एक ओपन प्लेटफॉर्म मिले, वहाँ पर जो कि वो रिसर्चेस कर सकें, नई नई यहाँ पर चीज़ें सीख सकें और जो स्पेस टेक्नोलॉजी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व कर सकें। जो स्टूडेंट्स होंगे from both Atal think tinkering lab से, अटल टिंकरिंग लैब्स हो गई या फिर नॉन अटल टिंकरिंग स्कूल हो गए, यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो स्टूडेंट्स होंगे वो सब अपनी एंटिटीज़ को यहाँ पर सबमिट करेंगे और कुछ नया नया यहाँ पर सीखने को मिलेगा। साथ ही साथ इनको सपोर्ट किया जाएगा, स्टूडेंट्स को यहाँ पर सपोर्ट किया जाएगा। और इस स्कीम के अंडर में, इस इनिशिएटिव में जो स्कूल है उसको यहाँ पे कुछ पैसा मिलेगा जो कि वो लोग एक ऐसी लैब्स वगैरह बना सकते हैं जिस लैब के अंदर बच्चों को एक तरीके से नए नए आइडियाज़ दिए जा सकें, नए नए एक्सपेरिमेंट सिखाए जा सकें। ठीक है, और इसी के साथ आपको मालूम होना चाहिए चार अक्टूबर से दस अक्टूबर को हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं। चार अक्टूबर से दस अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड स्पेस वीक ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे बात करी गई है बच्चों को एक तरीके से पहले से ही स्पेस साइंस टेक्नोलॉजी की नॉलेज दी जा सके और इसी को लेकर अटल इनोवेशन मिशन भी काम करता है। आपको नाम से समझ में आ रहा होगा इनोवेशन, इनोवेशन नए नए आविष्कार करना, इसके ऊपर यहाँ पे फोकस किया जाता है। तो इसका अटल इनोवेशन मिशन का मेन फोकस ये रहता है नए प्रोग्राम्स बनाना, ताकि जो है कोलेब्रेशन करना और ताकि बच्चों के पास अपॉर्चुनिटीज़ आए, बच्चे जो है यहाँ पर एक तरीके से नए नए इनोवेशन कर सकें अपनी कंट्री के अंदर। तो इसके ऊपर यहाँ पर ये फोकस रखता है। और बहुत सारे इनिशिएटिव्स इसके अंडर में देखने को मिलता है। हमारी सरकार बहुत सारे इनिशिएटिव्स चलाती है। अटल टिंकरिंग लैब हो गया, यहाँ पर क्या होता है प्रॉब्लम सॉल्विंग माइंडसेट बनाया जाता है स्कूल्स के अंदर। उसके बाद अटल इंक्यूबेशन सेंटर हो गया, अटल न्यू इंडिया चैलेंज हो गया। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार के एक तरीके से मेजर इनिशिएटिव्स हैं जिनका मेन फोकस ये होता है हमारे कंट्री के अंदर जो इनोवेशन है, जो आविष्कार है, उसके ऊपर फोकस किया जा सके, प्लस बच्चों के पास कुछ यहाँ पर स्पेस नॉलेज आ सके, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नॉलेज आ सके, प्रॉब्लम्स को वो सॉल्व कर पाएँ, टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएँ, उसके ऊपर यहाँ पर फोकस किया गया है। ओके, नाउ बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल भी जीएस पेपर थ्री के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब यहाँ पर इस आर्टिकल में चर्चा हो रही है एग्रीकल्चर फैमिलीज इन डेट, यानी कि एक आर्टिकल है, देख पाओगे पीआईबी ने यहाँ पर आर्टिकल दिया है जिसमें एनएसओ की एक रिपोर्ट है। इन्होंने बोला कि लगभग 50% जो एग्रीकल्चर हाउस होल्ड है, यानी कि जो घर वाले हैं जो कि खेती बाड़ी करते हैं, लगभग 50% तक हमारी कंट्री के अंदर वो उधारी में फंसे पड़े हैं। उन्होंने बहुत ज़्यादा उधार ले रखा है। 2019 का ये सर्वे कंडक्ट किया गया और बोला गया उधार लेने के बाद वो लोग काफ़ी हद तक परेशान है, उधार को चुका नहीं पा रहे हैं। अब जो उधार लिया गया लगभग 69% जो उधार है इन 50% में से वो एक तरीके से बैंक से लिया गया, कोऑपरेटिव सोसाइटी से लिया गया। बाकी जो 20% उधार है वो एक तरीके से आप कह सकते हो लोन प्रोफेशनल मनी लेंडर से लिया गया है। और आपको मालूम होगा जो मनी लेंडर है, जो देनदार हो गया, ये बहुत सारा इंटरेस्ट भी लेते हैं, ब्याज भी लेते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ, कोविड की वजह से सब कुछ ठप चला, तो यहाँ पर कुछ अच्छा पैसा यहाँ पे कमा नहीं पा रहे हैं। इसकी वजह से फार्मर्स और ज़्यादा दिक्कत में देखने को मिलेंगे और ज़्यादा परेशानी में है। ये जो सर्वे है ये ये बताता है जो एवरेज मंथली इनकम है देखने को मिली है इन एग्रीकल्चर हाउस होल्ड की, वो मंथली इनकम इनकी 2018-19 के अंदर हर महीने दस हज़ार दो, दस हज़ार दो सौ अट्ठारह रुपये ये लोग कमा रहे हैं। अब इतना लोन ले रखा है, ये लोग लोन कैसे चुकाएंगे? अब लोन विद इंटरेस्ट यहाँ पर चुकाना है। बहुत सारे फार्मर्स इसी चपेट में फंस जाते हैं, फिर उसके बाद वो लोग सुसाइड कर लेते हैं। ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं हम लोग को। तो यहाँ पर क्या सोल्यूशन हो सकता है, आप लोग नीचे कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय दे सकते हो। ये कुछ शॉर्ट आर्टिकल्स है। अब यहाँ पर जो दो तीन आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वो शॉर्ट न्यूज़ डिस्कस करने वाले हैं, ताकि आपका कोई भी आर्टिकल छूटे ना। यहाँ पे अगेन एक आर्टिकल इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। चर्चा हो रही है हीराखंड एक्सप्रेस के बारे में। तो ये हीराखंड एक्सप्रेस क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हो एक ट्रेन को चलाया गया है। टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल है। हीराखंड एक्सप्रेस के अंदर एलएचबी कोचेस लगाए गए हैं। ये मॉडर्न एलएचबी कोचेस हैं। एलएचबी कोचेस क्या होते हैं आगे मैं आपको बताऊंगा। तो जो हमारे रेलवे मिनिस्टर हैं, बाय the way कौन है रेलवे मिनिस्टर, नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताना। इन्होंने एक तरीके से नई मॉडर्न एलएचबी जो रेक है भुवनेश्वर जगदलपुर भुवनेश्वर करके यहाँ पर ये ट्रेन है, इसको एक तरीके से हरी झंडी दिखाई और ये ट्रेन चल गई है। और वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से यहाँ पर आप कह सकते हो ये फ्लैग ऑफ करा गया है। तो कहाँ से कहाँ तक, तो यहाँ पे आप देख सकते हो भुवनेश्वर से यही जाएगा जगदलपुर। ये एक लंबा डिस्टेंस है, इसी रूट के अंदर ये ट्रेन चलाई गई है। और ये कौन सा वाला एरिया है, तो भुवनेश्वर के अंदर आपको ये एरिया देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करें इंडिया के मैप में, तो इंडिया के मैप में इस वाले पर्टिकुलर वाले रीजन के बारे में चर्चा हो रही है। तो जो हीराखंड एक्सप्रेस है ये कितनी जर्नी कवर करेगी, लगभग सात सौ चौरासी किलोमीटर की यहाँ पर ये जर्नी होगी भुवनेश्वर से जगदलपुर तक की। और इसके अंदर 21 स्टॉपेज होंगे। बहुत सारे जो एक तरीके से मोस्ट प्रोमिनेंट स्टेशन होते हैं ओडिशा का, आंध्र प्रदेश का, छत्तीसगढ़ का, वहाँ पर ये ट्रेन रुकेगी। इस ट्रेन के अंदर 12 कोचेस हैं, ठीक है, 12 डब्बे हैं, जिसमें 850 पैसेंजर्स यहाँ पर जा सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो ये कोचेस हैं ये एलएचबी कोचेस हैं। एलएचबी कोचेस क्या होते हैं, इसकी फुल फॉर्म याद रखना, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। एलएचबी की फुल फॉर्म है लिंक होफमैन बश, ठीक है। यहाँ पर ये कुछ कोचेस हैं एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर।
ये क्या करेंगे, एक बेटर कंफर्ट प्रोवाइड करवाएंगे, प्लस यहाँ पर जर्नी आराम से हो सकती है और लोगों की सेफ्टी के ऊपर भी ध्यान रखा जा सकता है। तो एल एच बी कोचेस काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं। जो एल एच बी कोचेस होते हैं इनको पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था ईस्ट कोस्ट रेलवे के अंदर, तो आपको ध्यान रखना है 2013 में सबसे पहली बार इनको इंट्रोड्यूस किया गया। नाउ ये जो एल एच बी कोचेस होते हैं, मैंने आपको बताया लाइफ एक तरीके से सॉरी लिंक हॉफमैन बुश करके यहाँ पर कोचेस का नाम है। ये इंडियन रेलवेज़ के अंदर यहाँ पर ये कोचेस डेवलप करे गए थे एक तरीके से। यहाँ पर एक ये जो link Hoffmann Busch of Germany है, इनके द्वारा यहाँ पर ये कोचेस डेवलप करे गए। और ज़्यादातर यहाँ पर फिर जो कोचेस हैं एल एच बी वाले वो बनाए गए रेल कोच के थ्रू, जो फैक्ट्री कपूरथला के अंदर देखने को मिलेगी भारत के अंदर। बाकी सारे कोचेस तब बनाए गए। यहाँ पर इन कोचेस के अंदर अगर हम बात करें तो इनको 2000 साल 2000 से इस्तेमाल किया जा रहा है और एक तरीके से लंबे टूर के लिए यहाँ पर आराम से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो कोचेस हैं इनको एक तरीके से चलाया जा सकता है, 160 किलोमीटर की स्पीड पर चलाया जा सकता है। जो ट्रेन है ये कोचेस लेकर 160 किलोमीटर की स्पीड पर जा सकती है, प्लस 200 किलोमीटर की स्पीड पर भी आराम से जा सकती है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, यहाँ पर जो कोचेस हैं इसके अंदर बोला गया कि एक तरीके से इसके अंदर इतनी अच्छी सेफ्टी प्रोवाइड करवा रखी है कि अगर कोई टकराव वगैरह होता है तो इससे कोई यहाँ पर कोलिजन वगैरह नहीं होगा या डब्बे पलटते हुए वगैरह नहीं नजर आएंगे। ऐसी चीज़ें हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो एल एच बी कोचेस काफ़ी हद तक सेफ्टी देखने को, सेफ्टी के रिगार्डिंग यहाँ पर इसके ऊपर फोकस रखा गया है। तो सेफ्टी काफ़ी हद तक इसके अंदर ये चीज़ हम लोगों को देखनी है। ओके, तो यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म आप लोग याद रख सकते हो। उसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट आर्टिकल के बारे में। अगला आर्टिकल हेल्थ के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और हेल्थ अगेन आता है जीएस पेपर 2 के अंदर। यहाँ पे चर्चा हो रही है वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे को लेकर। तो वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे मनाया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है टेंथ ऑफ सितंबर को। ठीक है, तो टेंथ ऑफ सितंबर अभी निकली है, इसी वजह से world prevention world suicide prevention day को ऑब्जर्व किया गया। यहाँ पर हम लोग फोकस ये रखते हैं जो सुसाइड होती है, आत्महत्या होती है, उसको रोका जा सकता है। और भारत के अंदर यहाँ पर एक डेटा आप लोगों को मैं बताना चाहता था कि हर चालीस सेकेंड के अंदर कोई ना कोई अपनी लाइफ यहाँ पर दे रहा है, कोई ना कोई अपना यहाँ पर सुसाइड कर रहा है। और यहाँ पर भारत के अंदर बहुत सारे केसेस यहाँ पर एक तरीके से सुसाइड के देखने को मिलते हैं। कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के टाइम पर भी ये इनफैक्ट सुसाइड इंक्रीज होती हुई नजर आई है। 2019 का डेटा अगर हम बात करें तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुसाइड देखने को मिली है। उसके बाद यहाँ पर 2020 के अंदर भी, अभी 2000 यहाँ पर हमारे पास और भी डेटा आना बाकी है, जहाँ पर भी डेफिनेटली यही पता चलने वाला है सुसाइड इंक्रीज हुई है। सुसाइड देखो रोकी जा सकती है, तो यहाँ पर ये जो दिन है इसको इसी वजह से ऑब्जर्व किया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है कि जो लोग हैं वो सुसाइड ना करें। ठीक है, तो यहाँ पर इसी चीज़ को यहाँ पर फोकस किया गया है कि सुसाइड को रोका जा सकता है और लोगों को इसको करना भी नहीं चाहिए। ठीक है, मतलब एक तरीके से सुसाइड करनी भी नहीं चाहिए। किसकी वजह से यहाँ पर कर रहे हैं सुसाइड? परेशान होने की वजह से, ज़िंदगी में कहने की किसी चीज़ से परेशान है उसकी वजह से यहाँ पर ये सुसाइड देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर उस चीज़ से टैकल किया जा सकता है। आप दूसरे व्यक्ति के साथ बैठकर कंसल्ट करो, बातचीत कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पर जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसका हल निकाला जा सकता है।
लेकिन यहाँ पर सुसाइड कोई ऐसा ऑप्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। ओके, देन उसके बाद अगले आर्टिकल पर आएंगे। अगला आर्टिकल सोशल इश्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और सोशल इश्यूज़ आता है आपका जीएस पेपर वन के अंदर। यहाँ पे चर्चा हो रही है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ को लेकर। ये क्यों है न्यूज़ में, तो आप एयर का आर्टिकल देख पाओगे, सरदार इकबाल सिंह ललपुरा, ठीक है, इनको यहाँ पर नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ का चेयरमैन बना दिया गया है। तो इसी वजह से ये चर्चा में है। सरदार इकबाल सिंह ललपुरा को चार्ज दे दिया गया as a chairman of National Commission of Minorities. अब ये National Commission for Minorities exactly क्या है, तो आप समझ रहे होंगे जो माइनॉरिटीज़ होते हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर एक तरीके से उनके लिए ये कमीशन काम करता है। अगर इसका बैकग्राउंड देखें तो 1978 की बात है, जो भारत सरकार है इन्होंने यहाँ पर एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू माइनॉरिटीज़ कमीशन को बनाया था, ताकि जो माइनॉरिटीज़ लोग हैं, जो बहुत कम लोग देखने को मिलते हैं, माइनॉरिटीज़ लोग हैं, उनको यहाँ पर प्रोटेक्शन दी जा सके। ठीक है, जो नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ लाया गया इस एक्ट 1992 के थ्रू, तो आपको ध्यान रखना है। तो माइनॉरिटीज़ कमीशन जो है एक तरीके से एक स्टेटरी बॉडी बनकर आया, जिसको बाद में नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ बोला गया। तो इसका यहाँ पर ये इतिहास था। फंक्शन की बात करें तो इसका मेन काम क्या है कि देखो जो भी डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स है वो चलाए जा सकें, जो माइनॉरिटीज़ लोग हैं, माइनॉरिटीज़ वाले लोग हैं, उनको एक तरीके से सपोर्ट किया जा सके, उनके वेलफेयर के लिए यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हम लोग चला सकते हैं। ठीक है, प्लस यहाँ पर कोई स्पेसिफिक कंप्लेंट आ रही है उनके रिगार्डिंग तो उसको देखा जा सके, या फिर वो लोग कोई कंप्लेंट कर रहे हैं, उन लोगों को कोई परेशानी हो रही है, उन परेशानियों को सॉल्व किया जा सके। साथ ही साथ यहाँ पर इस कमीशन का मेन फोकस ये भी रहता है, स्टडीज़ को लेकर चलो, रिसर्च को यहाँ पर लेकर चलो कि मान लो कोई एक जो सोशल डेवलपमेंट है इकोनॉमिक माइनॉरिटीज़ को लेकर, जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके अंदर विकास इतना हो नहीं रहा है, ठीक है, तभी तो माइनॉरिटीज़ कैटेगरी के अंदर आपको ये देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से बहुत ज़्यादा यहाँ पर डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया जा सकता है, उनके ऊपर स्टडीज़ और रिसर्चेस करी जा सकती हैं कि हम लोग किस प्रकार से जो माइनॉरिटीज़ लोग हैं उनके वेलफेयर को प्रमोट कर सकते हैं। उसके बाद ये जो नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ है इसके अंदर कौन कौन होता है, तो इसके अंदर एक चेयरपर्सन होते हैं, आपको ध्यान रखना है। चेयरपर्सन के साथ एक वाइस चेयरपर्सन होते हैं, पांच मेंबर्स होते हैं जो कि नॉमिनेट करे जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू। तो ये चीज़ें कुछ हैं जो कि आप लोग यहाँ पर ध्यान रख सकते हो और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपका हो जाता है। तो ये सेशन था हमारा, हमने बहुत सारे आर्टिकल डिस्कस किए हैं और इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, आप लोग चाहो तो अपने नोट्स वगैरह प्रिपेयर कर सकते हो। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।